Hello dear friends, welcome to our channel exam zone academy. आज हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे SSC CPO जो 2020 का पेपर हुआ है, ठीक है। जो SSC CPO 2020 में जो पेपर नवंबर में हुआ है उसके हम लोग एमसीक्यू सॉल्व करेंगे, उसका उस पेपर को GS PAPER को सॉल्व करेंगे, ठीक है। आज का जो पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस कवि ने निराला कवि के नाम के निराला नाम के कलम ने के नीचे लिखा है? किस कवि ने किस कवि ने अपने नाम के नीचे कलम में निराला लिखा है? जयशंकर प्रसाद, मैथिली शरण गुप्त, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, रामधारी सिंह दिनकर। तो दिनकर नाम से रामधारी सिंह को जाना जाता है, जबकि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला को निराला नाम से जाना जाता है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। Who among the following poets wrote under the pen name, pen name जो है इनका निराला है, ये किसका है? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का है। किसका है? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का है। उसके बाद में अगला जो प्रश्न है, अगला प्रश्न जो पूछा गया है, आईसीसी पुरुष विश्व कप के फाइनल में पाकिस्तान कितनी बार पहुंचा है? पाकिस्तान की जो टीम है आईसीसी विश्व कप में कितनी बार पहुंची है? तो अभी तक वो कितनी बार, तीन बार पहुंची, एक बार पहुंची कि जीरो बार कि दो बार? तो अभी तक वो दो बार पहुंची। कितनी बार पहुंची? दो बार। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। How many times have the Pakistan reached the final of ICC men's world cup? तो वो दो टाइम पहुंची है। कितनी बार? दो बार पहुंची है। ऑप्शन नंबर फोर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में अगला जो प्रश्न है, अगला प्रश्न जो पूछा गया है, भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण यूआईडीएआई के तहत एक वैधानिक प्राधिकरण है जिसके तहत यूआईडीएआई जिसके तहत आधार कार्ड बनाए जाते हैं। यूआईडीएआई के तहत क्या होते? आधार कार्ड बनाए जाते हैं। ये मंत्रालय किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? संचार के तहत विज्ञान और प्रौद्योगिकी के, इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी के, सूचना और प्रसारण मंत्रालय के। तो ये आता है ऑप्शन नंबर थर्ड, इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये आता है सूचना, इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के अंतर्गत आता है, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के अंतर्गत आता है। The the unique identification authority of India is a statutory authority under the Ministry of Communication, Communication, Science and Technology, Electronic and Information Technology, Information and the Broadcasting. तो ये आते हैं इलेक्ट्रॉनिक एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के तहत। तो ऑप्शन नंबर थर्ड क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में अगला जो प्रश्न पूछा गया है, अगला जो प्रश्न पूछा गया है, अगला जो प्रश्न पूछा गया है, एक सीधी रेखा में किसी वस्तु के घूमने से उत्पन्न शक्ति बल द्वारा गुण के बराबर होती है। तो क्या होता है? एक त्वरण उत्पन्न होता है कि वेग उत्पन्न होता है, वेग के बराबर होता है कि विस्थापन होता है कि काम के। तो कहता है एक सीधी रेखा में किसी वस्तु के घूमने से उत्पन्न शक्ति बल द्वारा गुणा के बराबर होती, किसके बराबर होती? तो वो आपके वेलोसिटी वेग के बराबर होती, किसके? वेग के बराबर होती। तो ऑप्शन नंबर सेकंड क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। Power power exerted power exerted by an object moving in a straight line is equal to force multiplied by the, किसके होता है? एक्सीलरेशन होता है, वेलोसिटी होता है, डिस्प्लेसमेंट होता है, वर्क होता है, तो वेलोसिटी के बराबर होता है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में अगला जो प्रश्न पूछा गया है, अगला प्रश्न पूछा गया है, भारत में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा एफ ए ओ, तो I F O होता है जो भारतीय इंडियन फूड जो स्टैंडर्ड होता है। तो भारत में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम निम्नलिखित में से किस वर्ष लागू किया गया था? तो 2012 में, 2013 में कि 2009 में कि 2011 में? तो भारतीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम जो लागू किया गया था वो 2013 में लागू किया गया था। तो ऑप्शन नंबर थर्ड क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। In which of the following years was the National Food Security Act in enacted in India? तो 2013 में। ऑप्शन नंबर थर्ड क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में अगला प्रश्न है, अगला जो प्रश्न है सिक्स नंबर है, भारत का पहला पुर्तगाली वायसराय निम्न में से कौन था? लोपे सोरेल डे अल्बेरिया था, ये तो कोई था ही नहीं। फ्रांसिस्को डी अल्मीडा था, अल्फांसो डी अल्बुकर्क था कि डुटर्टे दे मेनजेस था? तो कौन था? ये आपका फ्रांसिस्को डी अल्मीडा था, जो 505 से 509 तक रहा था। 1505, 1505 से 1509 तक फ्रांसिस्को डी अल्मीडा रहा था। उसके बाद में फ्रां अल्बुकर्क आया था, Francisco de Alfonso de Albuquerque आया था। उसके बाद में 15 के बाद में नीनो डी कुन्हा आया था। ये तीन जो थे ये महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण क्या थे? महत्वपूर्ण जो पुर्तगाली गवर्नर थे, पुर्तगाली गवर्नर थे, ठीक है। और पहला पुर्तगाली जो आया था वास्को डिगामा 17 मई चौदह सौ अट्ठानवे का आवा था, कालीकट के मैदान पे पहुंचा था, जिसका जमोरिन नाम के एक राजा ने स्वागत किया था, ठीक है। और यहाँ से जो वो मसाले उसाले लेके गया था उससे वो उससे वो 20 गुना ज़्यादा मुनाफा कमाया था। उसके बाद में जो जो वास्को डिगामा होता है वो फिर से भारत आता है, ठीक है। तो who among the following was the first Portugal viceroy of India? Lopo Soares de Albuquerque अल्बे अल्बेर गारिया था कि फ्रांसिस्को डी अल्मेडा था कि अल्फांसो डी अल्बुकर्क था कि डुआर्टे दे मेने मेनेजेज था। तो कौन था? फ्रांसिस्को डी अल्मेडा जो था, पर प्रथम जो था फर्स्ट पुर्तगाली वायसराय था। क्या था? फर्स्ट पुर्तगाली वायसराय था। उसके बाद में अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न जो पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा विषय संविधान की ग्यारहवीं सूची अनुसूची में शामिल है? ग्यारहवीं अनुसूची में कौन सा शामिल होता है? पुलिस और सार्वजनिक स्वच्छता। तो ग्यारहवीं अनुसूची में क्या नगर पालिकाएं, ग्यारहवीं अनुसूची में नगर पालिकाएं हैं, जबकि दसवीं अनुसूची में क्या है? दल बदल है। ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायत है, बारहवीं में नगर पालिका है और दसवीं में दल बदल है, और जबकि नौवीं में क्या है? जमीन से संबंधित कानून है। तो इसमें कहा गया पुलिस और सार्वजनिक व्यवस्था, स्वास्थ्य और स्वच्छता, प्रमुख वन उपज, बड़े पैमाने पर उद्योग। तो देखो बड़े पैमाने पर उद्योग क्या होते हैं, ये तो आपके शहरी क्षेत्रों में आते हैं, नगर पालिका उनमें। प्रमुख वन उपज ये भी नहीं। पुलिस और सार्वजनिक व्यवस्था जो होती है ये गवर्नमेंट की राज्य सूची का विषय है। तो हेल्थ और जो सैनिटेशन होता है, स्वच्छता जो होती है, वो आपका पंचायत जो ग्यारहवीं अनुसूची का विषय है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। Which of the following subject is the covered in the eleventh schedule of the Constitution of India? Police and public order, health and sanitation, major forest and the produce, large scale industries. तो कौन सा आता है? हेल्थ एंड द सैनिटेशन होता है। ऑप्शन नंबर सेकंड क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में अगला प्रश्न है, यूडर्मा मैकुलेटम, यूडर्मा मैकुलेटम को देखा गया है कहाँ? चील में, चूहों में, लोमड़ी में, चमगादड़ में। तो एक ये वायरस होता है, ये जो नियम होता है ये किसका है होता है? यू, ठीक है, तो यूडर्मा मैकुलेटम को देखा गया है, नाम क्या होता है इसका? तो ये कौन सा होता है? ये एक चमगादड़ होता है। क्या होता है? एक ये चमगादड़ होता है। तो ऑप्शन नंबर फोर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। Euderma, Euderma maculatum is the name given is to spotted, किसका नाम ये दिया गया है? तो ईगल्स होता है, रैट होता, फॉक्सेस होता, बैट होता है। तो कौन होता? बैट होता है। बैट्स मतलब चमगादड़। ऑप्शन नंबर फोर राइट आंसर है। उसके बाद में अगला जो प्रश्न पूछा गया है वो बहुत अच्छा है कि बौद्ध स्तूप की वास्तुकला में निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जुड़ा हुआ है? मंडपम, मंडपम जो होता है, मंडपम जो होता है वो होता है, गोपुरम होता है, हर्मिका होती है, गर्भगृह होती है। तो बौद्ध बौद्ध जो स्तूप होता है उसमें वास्तुकला से जो शब्द जुड़ा हुआ है उसका नाम होता है हरिमि हरिमिका। हरमिका जो होता है वो बौद्ध स्तूप की वास्तुकला से जुड़ा हुआ। Option number third right answer हो जाएगा। Which of the following terms is the associated with the architecture of a Buddha stupa? क्या होता है? हर्मिका होती। कौन होती? हर्मिका होती। ठीक है, ऑप्शन नंबर थर्ड क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में अगला जो प्रश्न है पूछा गया है द बुक, ये पुस्तक जो है the life the life divine द्वारा किसके द्वारा लिखी गई है? लाइफ डिवाइन जो है वो किसके द्वारा लिखी गई है? दयानंद सरस्वती के द्वारा, स्वामी विवेकानंद के द्वारा, श्री अरविंदो के द्वारा, अमृता प्रीतम के द्वारा। तो ये लिखी गई है श्री अरविंद घोष के द्वारा लाइफ डिवाइन पुस्तक लिखी गई है। कौन सी लाइफ डिवाइन पुस्तक लिखी गई है? स्वामी दयानंद सरस्वती। इन्होंने किसकी? प्रार्थना समाज की स्थापना की 1875 में, जबकि स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की। रामकृष्ण मिशन की स्थापना की कब की थी? उन्नीस सौ अट्ठानवे में की थी। उन्नीस सौ तिरानवे, उन्नीस सौ अट्ठानवे, उन्नीस सौ पचासी में की थी। कब की थी? उन्नीस सौ पचासी में की थी। ठीक है, तो लाइफ डिवाइन जो है अरविंद की पुस्तक है, जबकि स्वामी दयानंद सरस्वती ने वेदों की तरफ लौटो का भी नारा दिया था। ठीक है, और the book Life Divine was the written by Dayanand Saraswati, Swami Vivekananda, Shri Aurobindo और अमृता प्रीतम। तो कौन थे? श्री अरविंदो ने लाइफ डिवाइन पुस्तक को लिखा था। तो ऑप्शन नंबर थर्ड क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में अगला प्रश्न जो पूछा गया है, यदि कोई वस्तु प्रति सेकंड 10 दोलनों को क्रियान्वित करती है तो किलो हर्ट्ज में इसकी आवर्त बराबर होती है। तो इसकी किलो हर्ट्ज में कितनी आवर्त हो जाती है? तो किलो हर्ट्ज में क्या होगा, 10 को क्या करोगे, 10 को अगर 10 से 1000 को जब हम भाग देंगे तो क्या हो जाएगा, ठीक है, तो एक जीरो तो कट ही जाएगा, तो उसके बाद बचेगा कितना, 0 1 0 बचेगा। ठीक है, तो ये ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा। अरे zero one zero point zero one बचेगा, तो ऑप्शन नंबर इसका थर्ड क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। कहा गया यदि कोई वस्तु प्रति सेकंड 10 दोलनों को क्रियान्वित करती है तो किलो हर्ट्ज में इसकी आवर्त कितनी हो जाएगी, 0.01 हो जाएगी। If an object executive 10 oscillations per second then it the frequency is kilo hertz is equal होती है, तो होती है 0.01 के होती है, किलो हर्ट्ज में बराबर होती है। उसके बाद में अगला जो प्रश्न पूछा गया है, 1975 की रात को इंदिरा गांधी ने आपातकाल लगाने की घोषणा की कि अध्यक्ष फखरुद्दीन अली अहमद थे। ये कब लागू हुआ था? 1 जून को, 25 जून को, पहली बार या 22 मई को? तो बताओ ये इमरजेंसी 1975 का जो आपातकाल था उसकी डेट बताओ, पूछ लिया किस रात को लागू किया गया। तो ये लागू किया गया था भैया 25 जून 1975 को लागू किया गया था। राष्ट्रीय आपातकाल भारत में पहली बार लागू किया गया था, ठीक है। आंतरिक अशांति के कारण 1975 में पहली बार राष्ट्रीय आपातकाल ये लागू किया गया। अभी तक 3 बार राष्ट्रीय आपातकाल लागू हुआ, 1965 में लागू हुआ, 1975 में लागू हुआ और कब लागू हुआ, ठीक है, तो और 1962 में लागू हुआ। 3 बार आपका राष्ट्रीय आपातकाल। ऑप्शन नंबर सेकंड क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। On the on the night of nineteen nineteen seventy five Indira Gandhi recommended the imposition imposition of emergency to the president Fakhruddin Ali Ahmed. ये कब लागू हुआ था? ट्वेंटी फिफ्थ जून को लागू हुआ था। तो ऑप्शन नंबर सेकंड क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में अगला जो प्रश्न पूछा गया है, मगरमच्छों में हृदय कक्ष कितने होते हैं? मगरमच्छ जो होते हैं क्रोकोडाइल्स में कितने जो होते हैं हार्ट मेम्ब्रेन होते हैं, कितने हृदय कक्ष होते हैं? तो 2 होते हैं, 4 होते हैं, 5 होते हैं कि 3 होते हैं? तो कितने होते हैं? 4 चैम्बर्स होते हैं। तो हृदय कक्ष जो होते हैं 4 चैम्बर्स होते हैं मगरमच्छों में। क्रोकोडाइल हैज हार्ट चैम्बर्स कितने होते हैं? 2 होते, 2 होते, 5 होते, 3 होते, 4 होते। तो कितने होते? 4 होते। ऑप्शन नंबर 4 क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न जो पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा जीवाश्म ईंधन नहीं होता है? तो जीवाश्म ईंधन जो है वो नहीं होता है। पेट्रोलियम होता होता है, पेट्रोलियम होता होता है, डामर होता है, डामर जिसे चारकोल कहते हैं वो भी होता है, बायोमास होता है और ब्यूटेन होता है। कोलतार जो होता है, कोलतार भी होता है, कोलतार भी होता है। लेकिन क्या होता है कि आपका बायोमास जो होता है, बायोमास जो होता है वो आपका क्या होता है, वो आपका जीवाश्म ईंधन नहीं है। तो इसका ऑप्शन जो हो जाएगा थर्ड क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। बायोमास जो होता है ये आपका जीवाश्म ईंधन नहीं होता है। Which of the following is not a fossil fuel? Fossil fuel कौन सा नहीं होता? पेट्रोलियम, पेट्रोलियम होता है, पेट्रोलियम होता है, ठीक है, आसफॉल्ट होता है, बायोमास होता है, बिटुमेन होता है। बिटुमेन क्या होता है? ये एक कोयले का प्रकार होता है। तो आपका बायोमास जो होता है वो आपका फॉसिल फ्यूल नहीं होता। उसके बाद में अगला जो प्रश्न पूछा गया है, किसे 2020 की 20वीं शताब्दी का डार्विन कहा जाता है? 20वीं शताब्दी का जो डार्विन है वो किसे कहा जाता है?
हरगोविंद खुराना को, अर्नेस्ट मेयर को, कैथरीन एसाव को, मार्शल वारेन निरेनबर्ग को कहा जाता है। तो अर्नेस्ट मेयर को क्या कहा जाता? अर्नेस्ट मेयर को 20वीं शताब्दी का डार्विन कहा जाता। Option number second right answer हो जाएगा। Who is, who is referred, who is referred to as a Darwin of the twenty, twentieth century? तो हरगोविंद खुराना अर्नेस्ट मेयर को, किसको? अर्नेस्ट मेयर को। Option number second right answer हो जाएगा। उसके बाद में अगला जो प्रश्न पूछा गया है, राष्ट्रीय एकता के लिए इंदिरा गांधी पुरस्कार किसके द्वारा दिया जाता? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, मानव संसाधन विकास मंत्रालय भारत सरकार, गृह मंत्रालय भारत सरकार कि इंदिरा गांधी, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय। तो राष्ट्रीय एकता जो पुरस्कार होता है वो इंदिरा गांधी की पुरस्कार वो किसको दिया जाता है राष्ट्रीय एकता के लिए? वो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वारा दिया जाता है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट क्या हो जाएगा? प्रथम राइट आंसर हो जाएगा। The Indira Gandhi awarded for the national integration is the accorded by the होता है इंडियन नेशनल कांग्रेस। तो option number one right answer हो जाएगा। उसके बाद में अगला प्रश्न है, सागर माथा, सागर माथा का नेपाली में नाम क्या होता है? लोटसे होता, मकालू होता, कंचनजंगा होता, माउंट एवरेस्ट। जो आपका माउंट एवरेस्ट होता है जिसकी ऊंचाई कितनी? 8848 होती है, 848 होती है। इस समय वर्तमान में क्या हुआ, नेपाल और चीन ने मिलकर इसकी नई ऊंचाई जो है वो लॉन्च की है 8848.46 मीटर। ये इतने मीटर इसकी नई ऊंचाई जो माप करके लॉन्च की है किसने? नेपाल और चीन ने। तो माउंट एवरेस्ट इसका सागर माथा को ही नेपाल में, नेपाल में क्या कहते हैं? सागर माथा कहते हैं। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर फोर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। Sagarmatha is Nepali name for the Mount Everest. जबकि इसको चेमालुंगडुंग जो होता है वो क्या कहते हैं? वो इसको क्या कहते हैं? इसको तिब्बती भाषा में कहते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा बैराज या बांध भारत बांग्लादेश की सीमा के सबसे नजदीक है? कौन सा बांध होता है जो भारत और बांग्लादेश की? फरक्का, मंदसौर, मानसजोर, दुर्गापुर, तिलैया। तो जो फरक्का बांध होता है जो हुगली नदी पर बना हुआ है, ये भारत और बांग्लादेश के बीच में है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर वन क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। Which of the following barrage dams is closest to the India Bangladesh borders? India Bangladesh borders तो कौन सा होता है? फरक्का बॉर्डर्स होता है। कौन सा होता है? फरक्का होता है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? वन राइट आंसर हो जाएगा।
उसके बाद में अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है सॉल्ट पीटर का दूसरा नाम क्या होता है? जो सॉल्ट पीटर होती उसका दूसरा नाम क्या होता है? Sodium hydroxide, sodium chloride, potassium chloride, potassium nitrate. तो जो साल्ट पीटर होता है उसका दूसरा नाम जो होता है पोटेशियम नाइट्रेट होता है। तो ऑप्शन नंबर फोर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। Saltpetre is another name for क्या होता है? पोटेशियम नाइट्रेट होता है। Option number four right answer है। उसके बाद में अगला प्रश्न है, जयप्रकाश नारायण की, जयप्रकाश नारायण के रूप में किस रूप में किस ये नाम से और प्रसिद्ध है? तो जयप्रकाश नारायण के रूप में प्रसिद्ध थे राजऋषि के नाम से, कि देशबंधु, कि लोकमान्य, कि दीनबंधु। तो चितरंजन दास जो थे वो देशबंधु के नाम से जबकि प्रसिद्ध थे, ठीक है। और लोकमान्य जो थे वो जयप्रकाश लोकनायक के नाम से, लोकमान्य तो बाल गंगाधर तिलक थे, जबकि लोकनायक के नाम से जयप्रकाश नारायण प्रसिद्ध थे। तो option number third right answer हो जाएगा। उसके बाद में अगला जो प्रश्न, Jayaprakash Narayan was the fondly fondly known as, तो उन्हें लोकनायक के नाम से जाना जाता था। किसके? लोकनायक उपनाम के से जाना जाता था। Option number third right answer. उसके बाद में अगला प्रश्न है, भारत के संविधान में कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता को समाप्त करता? वो आर्टिकल अठारह, बीस, सत्रह, उन्नीस, कौन सा? तो सत्रह जो होता है अस्पृश्यता, अठारह जो होता है टाइटल समाधि उपाधियों का, बीस जो होता है दोष ठीक है, और उसके बाद में उन्नीस जो होता है जो आपकी वाक विचार अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता देता है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। Which of the following articles of the constitutions of Indian abolishes untouchability? Untouchability article number seventeen, option number third क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। जबकि टाइटल्स ट्वेंटी हो जाएगा, और जब आपकी फ्रीडम्स, हाँ, जो स्पीसीज की बात करता वो नाइनटीन बात करता, जबकि ट्वेंटी क्या होता है दोष नहीं, ठीक है। अगला प्रश्न है उन्नीस सौ छियालीस में, उन्नीस सौ छियालीस में निम्नलिखित में से किसे भारतीय, भारतीय को अंतरिम राष्ट्रपति बनाया गया था? संविधान सभा का उन्नीस सौ छियालीस में अंतरिम अध्यक्ष जो बनाया गया था वो संविधान सभा किस किसे बनाया गया था? सरोजिनी नायडू, ये तो बिल्कुल नहीं थी, ये तो उन्नीस सौ पच्चीस में कांग्रेस की अध्यक्ष थी, जबकि यूपी की प्रथम महिला उपराज्य महिला राज्यपाल थी। सच्चिदानंद सिन्हा, एस सुब्रमण्यम अय्यर, सत्येंद्रनाथ सन्याल। तो कौन थे? सच्चिदानंद सिन्हा को उन्नीस सौ छियालीस में अंतरिम राष्ट्रपति बनाया गया था। संविधान सभा का अंतरिम अध्यक्ष किसे बनाया गया था? सच्चिदानंद सिन्हा को। तो in 1946 who among the following was the made the interim president of the Indian constitution constituent assembly? वो कौन थे? सच्चिदानंद सिन्हा थे। Option number second right answer हो जाएगा। उसके बाद में अगला प्रश्न है, रामोजी फिल्म सिटी निम्नलिखित में से किस शहर के करीब स्थित है? रामोजी जो फिल्म सिटी है वो किसके शहर के करीब में स्थित है? मुंबई, गुरुग्राम, हैदराबाद, पुणे। तो किसके? Hyderabad. Option number third right answer हो जाएगा। Ramoji film city. Ramoji film city is located close to which of the following cities? Mumbai, Gurugram, Hyderabad, Pune. तो कहाँ? हैदराबाद में। Option number third right answer हो जाएगा। उसके बाद में अगला जो प्रश्न है, उदयगिरी और खंडगिरी की प्रसिद्ध गुफाएं किस किस शहर में स्थित हैं? ये कहाँ पर स्थित हैं? उदयगिरी और खंडगिरी, त्रिपुरा, उत्तराखंड, छत्तीसगढ़, ओडिशा। तो उदयगिरी और जो आपका खंडगिरी है ये ओडिशा की प्रसिद्ध गुफाएं हैं। कहाँ की? ओडिशा की हैं। तो option number four right answer हो जाएगा। The famous caves of Udayagiri and Khandagiri are located in Odisha. कहाँ? ओडिशा। ओडिशा का एक सबसे महत्वपूर्ण जो त्यौहार उत्कल मनाया जाता है, उत्कल त्यौहार जिसे नववर्ष की खुशी में मनाया जाता है, वो उत्कल त्यौहार ओडिशा का। ओडिशा के PETA person of the year, PETA animals of the year किसे जो यहाँ के नवीन पटनायक सीएम हैं उनको मिला था। ठीक है, उसके बाद में अगला जो प्रश्न है, अगला है उद्यम उद्यम अभिलाषा एक राष्ट्रीय स्तर का उद्यमिता जागरूकता अभियान है। 2018 में किसके द्वारा ये लॉन्च किया गया है? किसके द्वारा? नाबार्ड के द्वारा, यूके के यूके बैंक के द्वारा, अरुणाचल प्रदेश ग्रामीण बैंक की सिडबी। ये सिडबी के द्वारा, किसकी? सिडबी के द्वारा ये लॉन्च किया गया है। सिडबी के द्वारा लॉन्च किया गया है। सिडबी क्या होता है? Small industrial development bank of India होती है। ठीक है, तो सिडबी के द्वारा लॉन्च किया गया है। तो option number four right answer हो जाएगा। उद्यम अभि Udyam Abhilasha is Udyam Abhilasha is national level entrepreneurship awareness campaign launched by launched by among the following 2008 में सिडबी के द्वारा। किसके द्वारा? सिडबी के द्वारा। उसके बाद में अगला जो प्रश्न पूछा गया है, अगला क्वेश्चन जो पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा शहर मुख्य भूमि के सबसे दक्षिणी सिरे से सबसे दूर है? कौन सा है जो भारत के सबसे दक्षिणी सिरे से सबसे दूर है? वारंगल है, कोडाइकनाल है, बेंगलुरु है, नांदेड़ है। तो कौन सा आपका शहर है जो मुख्य भूमि से सबसे दक्षिणी छोर पर स्थित है? वो है नांदेड़। कौन सा? Nanded. Option number four right answer हो जाएगा। Which of the following cities is the farthest farthest from the southern most tip of the mainland of India? तो कौन सा है? नांदेड़ है। नांदेड़ जो है वो सबसे और है। उसके बाद में अगला जो प्रश्न है पूछा गया है, मेहरगढ़ एक नवपाषाणिक बस्ती पाकिस्तान के किस प्रांत में स्थित है? किस में है? सिंध में है, बलूचिस्तान है, पंजाब है, खैबर पख्तूनख्वा नखवा में है। ये तो आपका बलूचिस्तान में पड़ता। मेहरगढ़ जो है वो पाकिस्तान के मेहरगढ़ में बलूचिस्तान प्रांत में पड़ता है।
Mehrgarh a Neolithic settlement is a situated in the province of Pakistan, तो बलूचिस्तान में। किसमें? बलूचिस्तान में। Option number second right answer हो जाएगा। उसके बाद में जब अगला प्रश्न है, किस वर्ष, किस वर्ष में राजकुमार सलीम ने मुगल सिंहासन पर चढ़ाई की थी? पंद्रह सौ अट्ठावन। सलीम किसका नाम था? सलीम किसका नाम था? जहांगीर का नाम था, शाहजहां का तो खुर्रम था, सलीम जहांगीर का था। पंद्रह सौ अट्ठावन में, सोलह सौ पाँच में, पंद्रह सौ बहत्तर में, सोलह सौ पच्चीस में। तो सोलह सौ पाँच में अकबर की मृत्यु के बाद में, अकबर की मृत्यु के बाद में जहांगीर ने जो सलीम था वो मुगल सिंहासन पर बैठा था। तो in which year did Prince Salim ascend the Mughal throne? तो सिक्सटीन, सिक्सटीन हंड्रेड फाइव में बैठा था। तो option number second right answer हो जाएगा। उसके बाद में अगला जो प्रश्न पूछा गया था, हिल स्टेशन मैराथन किस राज्य में स्थित है? जो मैराथन, जो माथेरन, माथेरन हिल स्टेशन किस, मध्य प्रदेश में, महाराष्ट्र में, तमिलनाडु में, कर्नाटक में। तो हिल स्टेशन माथेरन जो है वो आपकी महाराष्ट्र में है। कहाँ है? महाराष्ट्र में। Option number second right answer हो जाएगा। In which state is the hill station Matheran located है? महाराष्ट्र में। कहाँ? Maharashtra. Option number second right answer हो जाएगा। उसके बाद में अगला जो प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा तिलहन की श्रेणी में नहीं आता? तिल होता, ओट्स होता, सोयाबीन होता, मूंगफली होता। तो जो आपका ओट्स जो होता है वो आपका तिलहन नहीं, जबकि सोयाबीन होता, मूंगफली होता और ये मूंगफली होता, तिल होता, ये सब तेल वाली होती है, तो इनसे तेल निकाला जाता है। तो ये ओट, ये तिलहन की श्रेणी में आती है, जबकि ओट्स क्या होता है? जई, ये आपके खाद्य के रूप में आती है। ठीक है। Which of the following, which of the following, which of the following does not fall under the category of the oil seed? तो वो ओट्स जो होता है वो ऑयल सीड के अंतर्गत नहीं आता, जबकि तिल होता है, सोयाबीन होता है और पीनट्स होता है। ये आपकी, ये आपकी क्या है? ये आपकी ऑयल सीड के अंतर्गत आती है। उसके बाद में जब अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न जो पूछा गया है, वन संरक्षण के संदर्भ में उन्नीस सौ सत्तासी में नवोदय आंदोलन, नवोदय आंदोलन की स्थापना किसने की थी? नवोदय आंदोलन की वंदना शिव ने, मेधा पाटकर ने, बाबा आमटे, पांडुरंग हेगड़े ने। तो जो आपकी नवोदय जो आंदोलन था उसकी जो स्थापना की थी वो की थी वंदना शिव ने। किसने की थी? वंदना शिव ने। Option number one right answer हो जाएगा। In the context of for forest conservation Navodaya movement was the founded founded in 1987। तो कौन थे? वंदना शिव थे। Option number one right answer हो जाएगा। उसके बाद में अगला प्रश्न जो है, भारत के किस राज्य में अबुबाची मेला प्रतिवर्ष, अंबुबाची मेला प्रतिवर्ष आयोजित किया जाता? तो ये अंबुबाची मेला जो है केरल का, असम का, गुजरात का, सिक्किम का। तो पतंग महोत्सव कहाँ का होता है? गुजरात का होता है, ठीक है, और यहाँ गुजरात का होता है, ठीक है। तो जबकि आपका असम का जो होता है अंबुबाची मेला होता है। क्या होता है? केरल का ओणम त्योहार यहाँ पर फेस्टिवल बढ़िया लगता है, ठीक है। तो असम का जो होता है अंबुबाची मेला होता है। In which of the following state of the India is the Ambubachi Mela held every year? Every year ये लगता है असम में लगता है। तो option number second right answer है। उसके बाद में अगला जो प्रश्न पूछा गया है, अगला प्रश्न पूछा गया निम्नलिखित में से कौन सा शहर कोरोमंडल तट के साथ स्थित है? तो कौन सा है आपका? तिरुचिरापल्ली है, वेल्लोर है, तूतीकोरिन है, तिरु तिरुनेलवेली जो है, तिरुनेलवेली है वो है। तो आपका जो तूतीकोरन है, तूतीकोरन जो है आपका कोरोमंडल तट, चेन्नई का जो शहर है वो आपका कोरोमंडल तट के पास में स्थित है Tuticorin. Option number third right answer है। Which of the following cities is situated along the Coromandel coast जो होता है, कोरोमंडल कोस्ट के पास में कौन सा होता है? तिरुचिरापल्ली, वेल्लोर है, तूतीकोरिन है, तिरुनेलवेली है। तो आपका क्या होना है? तूतीकोरी जो होता है वो आपका कोरोमंडल कोस्ट के पास ही सिचुएटेड होता है। उसके बाद में अगला जो प्रश्न पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा शहर गंगा नदी के रास्ते पर नहीं पड़ता? पटना, कानपुर, लखनऊ, प्रयागराज। तो कानपुर आपका गंगा के पड़ता है, प्रयागराज गंगा यमुना संगम पे, लखनऊ गोमती के पड़ता है, पटना भी गंगा नदी के किनारे पड़ता है, जबकि आपका लखनऊ नहीं पड़ता। तो option number second right answer हो जाएगा, ये गोमती नदी के किनारे है। Which of the following cities does not does not lies on the path of river Ganga? तो कौन सा है? लखनऊ आपका नहीं पड़ता, लखनऊ गोमती के किनारे है, जबकि पटना गंगा के, कानपुर पटना के और प्रयागराज गंगा और यमुना के, ठीक है, संगम पे। जिसमें ग्रीष्मकालीन ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों में पीटी उषा को 0.01 कांस्य पदक से याद किया जाए गया है। महिलाओं की महिलाओं की 4 मीटर में बाधा दौड़ हुई थी, ये कब हुई थी? ये कब हुई थी? उन्नीस सौ बानवे, उन्नीस सौ अस्सी, उन्नीस सौ चौरासी की उन्नीस सौ अट्ठासी। तो ये उन्नीस सौ चौरासी में। तो ऑप्शन नंबर थर्ड क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा।
In which summer Olympic Games did PT Usha miss the bronze medal by 0.01 second in the women 400 metre hurdle race में? तो ये 1984 में ऑप्शन नंबर थर्ड क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में अगला जो प्रश्न पूछा गया है, औपनिवेशिक भारत के संदर्भ में हार्टंग कमेटी रिपोर्ट किससे संबंधित है? निम्नलिखित क्षेत्रों में शिक्षा, शहरीकरण, सिंचाई, स्वास्थ्य। तो ये किससे संबंधित है? तो हार्टंग जो कमेटी थी, हार्टोग जो कमेटी थी वो आपकी एजुकेशन से संबंधित, शिक्षा से संबंधित थी। In the context of the colonial Indian colonial India the Hartog committee report is the related to the which of the following fields? तो वो आपकी एजुकेशन फील्ड से, किससे? Education field. Option number one right answer है। उसके बाद में अगला जो प्रश्न पूछा गया है, इंडिया विंस फ्रीडम पुस्तक किसने लिखी थी? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, श्यामा प्रसाद मुखर्जी, विजय लक्ष्मी पंडित, महात्मा गांधी। तो महात्मा गांधी जो थे उनकी हरिजन ये सभी थी, जबकि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की जो थी इंडिया विंग्स फ्रीडम थी। कौन थी? इंडिया विंग्स फ्रीडम थी। ठीक है, तो option number one right answer हो जाएगा। उसके बाद अगला प्रश्न है, who wrote the book India wins freedom? Maulana Abul Kalam Azad. Option number one right answer हो जाएगा। उसके बाद में अगला जो प्रश्न है, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद प्रथम भारत के शिक्षा मंत्री भी थे। उसके बाद में अगला प्रश्न है, एजुकेशन मिनिस्टर थे, निम्नलिखित में से कौन सा स्तूप जो है उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित नहीं है? कौन सा है जो आपके कहाँ है, उत्तर प्रदेश में नहीं? चौखंडी है, रामभर है, धम्मेक है, भरहुत है। तो भरहुत जो है आपका, भरहुत जो है आपका उत्तर प्रदेश में नहीं पड़ता, उत्तर प्रदेश में नहीं पड़ता। तो ऑप्शन नंबर थर्ड क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। Which of the following stupa sites is not to located in the state of Uttar Pradesh? कौन सा होता है? भरहुत जो होता है वो आपके उत्तर प्रदेश में नहीं होता। तो option number third right answer हो जाएगा। उसके बाद में अगला जो प्रश्न पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा action a action a and distance बल है? खींचो कि तनाव की घर्षण की गुरुत्वाकर्षण। तो आपका जो होता है एक्शन ए ए डिस्टेंस जो होता है वो आपका गुरुत्वाकर्षण होता है। Option number four right answer हो जाएगा, गुरुत्वाकर्षण होता है। उसके बाद में अगला जो प्रश्न है पूछा गया है, which among the following is the action at a distance, वो ग्रेविटेशनल होता है। अगला जो फोर्टीन नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस राज्य का गठन 2000 में हुआ था? सिक्किम, गोवा, उड़ीसा, उत्तराखंड। उत्तराखंड। तो 9 नवंबर 9 नवंबर 2000 को उत्तराखंड का हुआ था। ठीक है, किसका हुआ था? उत्तराखंड का हुआ था। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? फोर राइट आंसर हो जाएगा। जबकि गोवा का क्या हुआ था? 1961 में हुआ था। सिक्किम का 1975 में पैंतीसवें और छत्तीसवें, पैंतीसवें पैंतीसवें संविधान संशोधन के द्वारा सिक्किम को सह राज्य का दर्जा, जबकि छत्तीसवें संविधान संशोधन के द्वारा 1975 में इसे क्या किया गया था? 1975 में इसे क्या किया गया था? इसे इसे पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था। तो कौन से छत्तीसवें अमेंडमेंट एक्ट के तहत सिक्किम को, ठीक है। तो option number four right answer हो जाएगा। उस which of the following state was the form in the year form in the year 2000? तो कौन था? उत्तराखंड था, उत्तराखंड था। Option number four right answer हो जाएगा। उसके बाद में अगला जो प्रश्न पूछा गया है, 30 जून 2020 तक भारतीय संविधान की प्रस्तावना में संशोधन कितनी बार? ओनली एक बार हुआ है अभी तक, वो भी बयालीसवां संविधान संशोधन 42 अमेंडमेंट एक्ट 1976 एक बार हुआ, जिसमें अखंडता, अखंडता, समाजवादी और धर्मनिरपेक्ष शब्द जोड़ा गया है। तो ये आपका एक बार ओनली वन टाइम हुआ है, ठीक है। As of the thirty thirteen June 2020 the preamble to the Indian constitution was the amended, वो ओनली वन बार हुआ, कितनी? एक बार हुआ, वो भी 42 अमेंडमेंट एक्ट 1976 में। उसके बाद में अगला प्रश्न है, वाक्यांश सकल राष्ट्रीय खुशहाली पहली बार में मनाया गया था भूटान में, भारत में, न्यूजीलैंड में, स्वीडन में। तो कहाँ ये मनाया गया था? सकल राष्ट्रीय खुशहाली पहली बार मनाया गया था ये भूटान में। कहाँ मनाया गया था? भूटान में। Option number one right answer हो जाएगा। उसके बाद में the, the phrase gross national gross national happiness was first coined, कहाँ? भूटान में। Option number one right answer हो जाएगा। उसके बाद में अगला प्रश्न है, कॉपर सल्फेट घोल में डुबोकर लोहे के नाखून हो जाते हैं, कैसे? भूरे हो जाते हैं, नीले हो जाते, हरापन आ जाता, ग्रेसी हो जाता। तो ये कैसे हो जाते हैं? भूरे हो जाते हैं। कैसा हो जाता? भूरे हो जाता है। Iron nails becomes after being dipped in copper sulphate solutions, तो कैसे हो जाते? ब्राउनिश हो जाते। कैसे? ब्राउनिश हो जाते। उसके बाद में अगला जो प्रश्न पूछा गया है, किस खेल के साथ, किस खेल के साथ आप कोनेरू हम्पी के नाम के से संबंध है? बास्केटबॉल, टेबल टेनिस, वॉलीबॉल, शतरंज। जो आपका कोनेरू हम्पी के नाम से संबंध है वो आपके किससे? बास्केटबॉल से संबंधित। किसके संबंधित है? नहीं, वो कोनेरू हम्पी जो है वो आपके चेस से संबंधित। किससे? चेस से संबंधित है, शतरंज से संबंधित है, शतरंज से संबंधित है।
With which sport do you associated the name of the Koneru Humpy? वो चेस से संबंधित है। किससे संबंधित? चेस से संबंधित। तो option number four right answer हो जाएगा। उसके बाद में अगला जो प्रश्न पूछा गया है, अगला प्रश्न पूछा गया है, बाराबती स्पोर्ट स्टेडियम किस राज्य में स्थित? ओडिशा, गोवा, हिमाचल प्रदेश, असम में। तो बाराबती जो स्टेडियम है वो आपका ओडिशा में स्थित है। Option number one right answer हो जाएगा। The Barabati sport stadium is located in the state of Odisha, Goa, Himachal Pradesh, Assam. तो कहाँ? ओडिशा में। Option number one right answer हो जाएगा। उसके बाद में अगला प्रश्न पूछा गया है, बोकारो इस्पात संयंत्र के सहयोग से स्थापित किया यूनाइटेड किंगडम के, सोवियत संघ के, फ्रांस के, जर्मनी के। तो आपका जो ये सोवियत संघ के, सोवियत संघ रूस के सहयोग से बोकारो जो है इस्पात कारखाना स्थापित किया गया था। हाँ, तो option number second right answer हो जाएगा। The steel plant as a Bokaro was set up in the collaboration with किसके? सोवियत यूनियन के द्वारा। तो option number second right answer हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद में अगला प्रश्न है, आर्सेनिक का प्रतीक क्या होता? ए एन होता, ए आर होता, ए एस होता, ए सी होता। तो आर्सेनिक का जो प्रतीक होता रासायनिक वो क्या होता? ए एस होता। ए एस आर्सेनिक का होता है, जबकि ए आर आर्गन का होता है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। What is the chemical symbol of arsenic? Arsenic का केमिकल सिंबल क्या होता है? ए एस होता है। उसके बाद में अगला प्रश्न जो है, मक्का के तने के निचले सिरे से निकलने वाली जड़ों का समर्थन कर रहे हैं, गन्ना कहा जाता है। किसको कहा जाता है? प्रोप्रूट को कहा जाता, प्राथमिक जड़ को कहा जाता, तृतीयक जड़ को कहा जाता, स्लिट स्टिल्ट रूट को कहा जाता। तो किसको कहा जाता? जो स्टिल्ट रूट होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? गन्ना कहा जाता है। ठीक है। What what is what supporting roots coming out of lower end of the stem of maize and the sugar cane called? तो उन्हें कहा कहा जाता है जो गन्ना और मक्के का जो गन्ना और मक्के का जो लोअर एंड स्पॉट होता उसे क्या कहते हैं? उसे स्टिल्ट रूट कहते हैं। क्या कहते हैं? स्टिल्ट रूट कहते हैं। स्टिल्ट रूट कहते हैं। तो option number four right answer हो जाएगा। उसके बाद में अगला जो प्रश्न पूछा गया है, किस वर्ष में रिप्रेजेंट रामलीला को यूनेस्को की प्रतिनिधि सूची में अंकित किया गया है? मानवता की अमूर्त विरासत, सांस्कृतिक विरासत को 2006 में, 2010 में, 2012 में, 2008 में। तो इसे कब शामिल किया गया? ये 2008 में शामिल किया गया। कब? 2008 में।
In which year was Ramlila inscribed on UNESCO representative list of the intangible culture heritage of humanity? ये तो 2008 में। तो option number four right answer हो जाएगा। उसके बाद में आज की जो क्लास का लास्ट क्वेश्चंस और हमारा पूरा पेपर सॉल्व हो गया 50 क्वेश्चंस का, ठीक है। तो लास्ट क्वेश्चन है, वैदिक भजनों या यंत्रों के संग्रह को किस रूप में जाना जाता है? विधा के रूप में, जन्नती के रूप में, संहिता के कि बाली के? तो जो वैदिक भजनों या यंत्रों को जो जाना जाता है उन्हें संहिता के रूप में जाना जाता है। किसके? संहिता के रूप में जाना जाता है। जैसे, ठीक है, उसके बाद में जो the collections of the Vedic hymns और मंत्राज आर नोन एज, तो उन्हें संहिता के नाम से जाना जाता है। तो option number third right answer हो जाएगा। इसी के साथ में ये मेरी क्लास समाप्त होती है और आप सभी लोगों को ये क्लास पसंद होगी आशा करता हूँ। अगर ये क्लास पसंद आती है तो क्या करना है, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ठीक है दोस्तों, मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।